जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। जीडी की भर्ती निकल के आ चुकी है। बात करें यहाँ पे joint Indian coast guard ministry of defence यानी कोस्ट गार्ड में जीडी के पदों पर एक नई भर्ती 2024 की निकल के आ चुकी है। अगर आप इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन लगने वाला है, एज क्या रखा गया है, सारी चीज़ें मैं आप सबको हर एक टॉपिक पर बात करेंगे और आपको विस्तार से समझाएंगे, तो वीडियो में लगातार बने रहना। बात करें यहाँ पर तो जो भर्ती है 2024 बैच की रहने वाली है, जिसमें आप सभी 13 फरवरी 2024 से लेकर 27 फरवरी 2024 तक फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं। आपका जो अप्लाई होगा वो यहाँ पर ऑनलाइन माध्यम से होने वाला है। और यहाँ पर देखिए बताया गया है एलिजिबिलिटी, बात करें यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशन में बताया गया है ऑनलाइन एप्लीकेशन ही, मतलब आप सभी ऑनलाइन अप्लाई ही करिएगा और सिर्फ और सिर्फ मेल कैंडिडेट ही इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे, ये भी चीज़ें यहाँ पे बता दी गई हैं। फीमेल के लिए भर्ती नहीं है, सिर्फ सिर्फ मेल अप्लाई करेंगे। Post of Navik general duty की वैकेंसी निकल के आई हुई है, ठीक है। बात करें यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बोला गया है अगर आप टेन प्लस टू यानी अगर आप सभी दसवीं पास हैं और साथ में बारहवीं भी पास हैं, मतलब यहाँ पर क्वालिफिकेशन जो है वो है बारहवीं पास। अगर आप बारहवीं पास हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन बारहवीं में ध्यान दीजिएगा विथ मैथ फिजिक्स आपका होना चाहिए। बारहवीं में अगर आपने मैथ और फिजिक्स के बारहवीं की है तो आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आप सभी अपना मार्कशीट उठाकर देख लीजिए, अगर उसमें सब्जेक्ट दिया गया है, बारहवीं मार्कशीट लीजिए, उसमें अगर देखिएगा आपको अगर मैथ और फिजिक्स दिख रहा होगा तो आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पे क्लियर बता दी गई हैं। अब हम बात कर लेते हैं वैकेंसी को लेकर, फिर मैं आपको बताता हूँ एज को लेकर, ठीक है। वैकेंसी के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए वैकेंसी बताया गया है, जो कि यहाँ पे वैकेंसी जो है वो यहाँ पे रीजन वाइज आई है। ध्यान दीजिएगा, north west, north east, west, north region, मतलब जोन, मतलब यहाँ पे रीजन बताया गया, हर रीजन की अलग अलग वैकेंसी यहाँ पे आई हुई है। बात करें यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, नॉर्थ की बात करें तो टोटल यहाँ पे उन्यासी वैकेंसी आई हुई है, जिसमें आपका general, E W S, O B C, S C, S T सभी बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। उसी प्रकार से वेस्ट की बात करें, यहाँ पर वेस्ट का छियासठ वैकेंसी है, नॉर्थ ईस्ट का यहाँ पे अड़सठ वैकेंसी है, ईस्ट का यहाँ पे तैंतीस वैकेंसी है, नॉर्थ वेस्ट का यहाँ पे बारह वैकेंसी है और अंडमान निकोबार का यहाँ पे तीन वैकेंसी है। ऐसा नहीं है कि ये बच्चे ही अप्लाई करेंगे, मतलब इतने इतने जगहों की पोस्ट यहाँ पर आई हुई है, बाकी अप्लाई पूरे ऑल ओवर इंडिया से बच्चे कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें हैं। टोटल वैकेंसी यहाँ पे दो सौ साठ पदों पर निकाली गई है। कोस्ट गार्ड जीडी की भर्ती आ चुकी है। अगर आप भर्ती के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि नॉर्थ में कौन कौन से स्टेट आते हैं, वेस्ट में कौन कौन सा स्टेट आएगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं, आप सब इसको देख सकते हैं। नॉर्थ में बात करें यहाँ पे जम्मू कश्मीर, एनसीटी ऑफ दिल्ली, उसके बाद हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और चंडीगढ़ के बच्चे जो हैं वो आते हैं नॉर्थ में। वहीं वेस्ट की बात कर लेते हैं तो छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, केरला, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, गोवा, दादर एवं नगर हवेली, उसके बाद दमन और दीव, लक्षद्वीप आते हैं वेस्ट में। और नॉर्थ में देखिए यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में बताया गया है बिहार, वेस्ट बंगाल, झारखंड, असम, त्रिपुरा, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, सिक्किम, उड़ीसा के बच्चे आते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से ईस्ट में आते हैं आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और पुदुचेरी के। और नॉर्थ वेस्ट में सीधे गुजरात आता है और अंडमान निकोबार में आता है अंडमान निकोबार आइसलैंड, ठीक है।
ये चीज़ें यहाँ पे देखने को आप सभी को मिल रही होंगी। अगर आप सभी को ये फुल नोटिफिकेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को एक टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया होगा, आप सभी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, उसी पर हम इस नोटिफिकेशन को सेंड कर देंगे, ठीक है। उसी प्रकार बात कर लेते हैं, यहाँ पे सिलेक्शन बारे में बताया गया है, सिलेक्शन जो है आपका किस प्रकार से होने वाला है। तो देखिए सबसे पहले आप सभी यहाँ पर फॉर्म को भरेंगे और फॉर्म भरने के बाद आप सभी का यहाँ पर एग्जाम होगा, ठीक है। एग्जाम होगा जो कि ऑनलाइन माध्यम से आपका एग्जाम होगा। एग्जाम की बात करें यहाँ पर तो stage first computer basic test आप सभी का होने वाला है, ठीक है। तो आपका पहले एग्जाम होगा और एग्जाम जैसे आप सभी यहाँ पर दे लेते हैं, फिर आप सभी का यहाँ पे देखिए बायोमेट्रिक, मतलब हर जगह आप सभी जिस भी स्टेप को पार करेंगे वहाँ पर आपका बायोमेट्रिक होगा। जैसे आप एग्जाम देने जाते हैं तो आपका बायोमेट्रिक होगा, आप फिजिकल देने जाएंगे तो भी आपका बायोमेट्रिक होगा। इस प्रकार से इस भर्ती को यहाँ पे कंप्लीट करवाया जाएगा, ठीक है। पोस्ट की बात करें यहाँ पर तो पोस्ट जीडी है, ठीक है। जिसमें बात करें यहाँ पे सेक्शन, दो सेक्शन में आप सभी का एग्जाम होने वाला है, फर्स्ट सेकंड। उसी प्रकार से बात करें यहाँ पे पासिंग मार्क्स, पासिंग मार्क बताया गया है मिनिमम पासिंग मार्क कितना होना चाहिए। अगर आप यहाँ पर जर्नल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर जो दो शिफ्ट में आपका पेपर होगा, टोटल अगर बात करें यहाँ पे तो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, दो पेपर होने वाला है। तो ये दो पेपर एक में ही होगा, ध्यान दीजिएगा, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप सभी ध्यान सुनिएगा। यहाँ पर देखिए पासिंग मार्क बताया गया है और यहाँ पे बोला गया है अगर आप जर्नल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी हैं तो आपका यहाँ पे पचास नंबर होना चाहिए, जो कि तीस फर्स्ट का तीस नंबर और बीस नंबर सेकंड पेपर का। उसी प्रकार से अगर आप एस सी एस टी हैं तो सत्ताईस नंबर फर्स्ट पेपर का और यहाँ पर बात करें सेकंड पेपर का सत्रह नंबर, टोटल मिलाकर चौवालीस नंबर आपका होना चाहिए। उसके बाद यहाँ बताया गया है passing each first and second, मतलब अब आप ऊपर चलते हैं, मैं आपको यहाँ पे जानकारी देता हूँ। यहाँ पे द डिटेल्स वेरियस सेक्शन, ध्यान दीजिएगा। अगर आप सेक्शन फर्स्ट की बात करें, यहाँ पे रिटर्न एग्जाम आपका होगा दो सेक्शन में। फर्स्ट सेक्शन की यहाँ पे बात करें तो आप सभी से क्या क्या पूछा जाएगा, ध्यान दीजिएगा। आप सभी से यहाँ पे मैक्सिमम साठ नंबर का आपका पेपर होगा, जिसमें आपको पैंतालीस मिनट का समय दिया जाएगा और क्वेश्चन भी आपका साठ रहने वाला है, मतलब एक क्वेश्चन का एक नंबर आप सभी को मिलेगा। किस प्रकार से क्वेश्चन रहेंगे देखिएगा, बीस क्वेश्चन मैथ आएगा, बीस क्वेश्चन, दस क्वेश्चन साइंस आएगा, उसके बाद पंद्रह क्वेश्चन इंग्लिश आएगा और रीजनिंग आएगा दस क्वेश्चन, जीके आएगा पाँच क्वेश्चन। उसी प्रकार से यहाँ पे पासिंग मार्क बताया गया है कि यहाँ पे देखिए तीस नंबर आपको लाना ही लाना पड़ेगा अगर आपको पास होना है तो, और एस सी एस टी को यहाँ पर सत्ताईस नंबर लाना होगा और क्लास टेंथ के बेस पर आपका पेपर होने वाला फर्स्ट वाला, ठीक है। उसी प्रकार से हम सेक्शन टू की बात कर लेते हैं। सेक्शन है, ऐसा नहीं है कि फर्स्ट टू आपको दो बार जाना पड़ेगा, सेक्शन है, ठीक है। उसके बाद करें यहाँ पर सेकंड सेक्शन में आप सभी का यहाँ पे पचास क्वेश्चन आएगा, तीस मिनट का आपको समय दिया जाएगा पेपर में और यहाँ पे पचास नंबर का रहने वाला है। मैथ आपका आएगा, ध्यान दीजिएगा, मैं आपको फिर से बता देता हूँ, मैथ आएगा पच्चीस क्वेश्चन और फिजिक्स आएगा पच्चीस क्वेश्चन। उसी प्रकार से पास होने के लिए आप सभी को यहाँ पर मिनिमम बीस नंबर लेकर आना ही आना पड़ेगा, तभी आप सभी यहाँ पर पास माने जाएंगे। उसी प्रकार से ट्वेल्थ बेस पर, मतलब ट्वेल्थ लेवल आप सभी का यहाँ पे फिजिक्स और, और मैथ आने वाला है, ठीक है। ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी और यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन भी होगा, ये चीज़ें बता दी गई हैं अगर दो शिफ्ट में होता पेपर तो, ठीक है। अब देखें यहाँ पे चीज़ें हो गई, ठीक है। अब हम ऊपर चलते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर आप सभी का फिजिकल किस प्रकार से होगा, तो मेरी बात ध्यान सुनिएगा। अगर आप भी इच्छुक है कोस्ट गार्ड में जाने के तो ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। देखिए आप सभी की यहाँ पे सोलह सौ मीटर रनिंग होगी, जो कि सात मिनट के अंदर क्वालिफाई करना होगा। सोलह सौ मीटर रनिंग सात मिनट के अंदर क्वालिफाई करना होगा। बीस यहाँ पे स्क्वाट पुशअप मारना होगा, उसके नहीं मेरे दोस्त आपको बताएं तो बीस को बीस जो है वो आपको उठक बैठक है और दस जो है आपका पुशअप रहने वाला है फिजिकल में, ठीक है। ये चीज़ें आपको देखने को मिल रही है। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। ये सिलेक्शन प्रोसेस भर्ती का रहने वाला है, ठीक है। तो अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करने के इच्छुक हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका क्वालिफिकेशन वगैरह बैठ रहा है, सही से मैच कर रहा है, तो आप सभी फॉर्म जरूर भरिएगा, क्योंकि कोस्ट गार्ड की भर्ती है, ये बहुत ही अच्छी भर्ती मानी जाती है। अब मेरे बहुत सारे भाई पूछेंगे कोस्ट गार्ड का मतलब क्या होता है, तो आपको बता दें जिस प्रकार से आर्मी जो है, आपको पता होगा कि आर्मी तो अभी युद्ध लड़ नहीं रही है क्योंकि युद्ध तो हो नहीं रहा है, तो आर्मी जो है भी है एक जगह, ठीक है। लेकिन बॉर्डर की रक्षा कौन कर रहा है? ये सब कर रहा है, ठीक है। लेकिन जैसे युद्ध छिड़ जाएगी उसके बाद कौन जाएगा? आर्मी जाएगा बॉर्डर पे। उसी प्रकार से इसका है, या भारत इनको माना जाता है joint coast guard, coast guard को माना जाता है तटरक्षक, मतलब इस समुद्र की जो तट है वहाँ मतलब किनारे उन्हीं की रक्षा करते हैं, मतलब वहाँ पे देखभाल करते हैं एक गार्ड के रूप में, ठीक है। और जैसे मान लो युद्ध वगैरह शुरू होता है तो यहाँ पे नेवी जाती है युद्ध करने, इसी प्रकार से कोस्ट गार्ड का काम होता है। तो इसलिए आप सभी मतलब इसको जान लीजिए। उसके बाद अगर आप सभी इसके लिए एलिजिबल हैं फॉर्म जरूर भरिएगा। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपको इस चैनल के माध्यम से सारी चीज़ें बताई जाती है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।